असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब अमीद हैं ठीक ठाक होंगे और मेरी वीडियो एंजॉय कर रहे होंगे अभी आप यह सौच रहे होंगे कि Yeah क능 यहां आज की वीडियो कटिंग स्टिचिंग और मेखया बिल्कख़ भी नहीं है क्वेल्जर फॉक। हैं मेरा फस्ट एक्सपीरियंस कैसा रहा यह सब कुछ शेयर करूंगी तो वीडियो कम्प्रीट देखें चले अब मैं आपको पताती हूँ हम कहा जा रहे हैं हम जा रहे हैं मरी oh my god I'm so excited मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ क्योंकि मैं first time जा रही हूँ वो भी अपने husband के साथ अपने life partner के साथ इतनी अच्छी जगा पे पहले मैं कुछ study में बीजी थी यूनिवस्टी ट्रिप्स जाते थी लेकिन मैं मिस कर देती थी लेकिन आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ बस अब मुझे यह मैं फटा फट से पहुंचू और मैं अच्छी ची pictures अच्छी वीडियो बनाऊ रात के बारा बज़े जी हम मरी पहुंचे हैं अब हम इस होटाल में स्टेक करेंगे अफगानी प्लाव हम खाने लगे हैं काफी मज़े का टेस्ट है इसका रूम हमें काफी अच्छा मिल गया नीट अन्ड क्लीन है अब हम सुबा निकलेंगे और फिर हम जाएंगे नत्या गली बूर बन और और आयूबिया पट्रियाटा पता है कौन कौन से जगए हैं जो वकार बता रहे थे तो हम वहां पर जाएंगे तो अब मैं बाकी की वीडियो सुबा बनाऊंगी मैं इतनी एक्साइटेड हूँ कि आप येकीन करें कि इतनी लंबे सफर में मुझे बिलकुल थकावट ने हुई ना ही मुझे नीद आ रही है बस वेट करें कि कब सुबा हो और मैं नहीनी जगे देखूँ गुड मॉर्निंग और एद मुबारिक आगे जाकर कि थोड़ा बहुत डर्ड भी लगता है कि आगे से कोई कार या गारी ना आ जाए यहां पे तो सांस लेने में भी इतना सकून है कि ऐसे लगता है जैसे फ्रेश फ्रेश सांस हम ले रहे हैं कोई डर्ड नहीं है यहां के ट्रीज की जो फ्रेग्रेंस है उसमें जब हम सांस लेते हैं तो बहुत इच्छा लगता है बारिश के बाद यहां पे मौसम इतना अच्छा हो गया है हलकी हलकी दून भी है और दरख बारिश के बाद इतनी खुबसूरत लग रहे हैं जैसे कोई नया अंदास लेकर हमारे सामने आए हैं मैं आला की तारीफ में क्या बोलो मुझे वर्ड नहीं मिल रहे हम तो घर का थोड़ा सा काम करके इतना तक जाते हैं हमारे लिए कितनी खुबसूरत चीजें जगें हर चीज हमारे लिए बनाई है हमारे खाने पीने रहने हर चीज का सोचा है हम तो जितना भी उनका शुक्रत आगर से के हो शायद कम हो हम तो नमाज ही पबंदी से नहीं पढ़ते जिसमें हमें हुक्म दिया है चाए बचके हैं और यह चाए हमें बहुत मुश्किक मिली है क्यूंके सब शाप्स रेस्टरिंट्स बंद हैं कुर्बानी की ईद है इस वज़े से तो यह बस बहुत मुश्किल हमें एक बच्चे ने चाया बना के दी है फ्री में लेकिन हमने फ्री में पी नहीं है अब जी हम कारवाश करवाने लगे हैं काफी गंदी हो गई थी काफी जगे हमने देख ली है और बाकी जो जगे हैं वो बस मैं उनकी वीडियोस नहीं बना सकी वो मुझसे मिस हो गया नेक्स टाइम इंशाला मैं सब वीडियोस दिखाऊंगी अब भी हम इसलावंबाद जाएंगे और वहाँ पे मैं अपनी कजन को मिलूंगी फिर हम जाएंगे मुलतान क्योंके मुलतान में हमने कुर्बानी करनी है मेरे in-laws सब मुलतान में है इसलیں हम कुर्बानी वहीं पे करते हैं और एड के तीसरे दिन मैंने अम्मी अब्वो को इन्वाइट किया है अपने घर तो मैंने उनकी दावत रकी है ओकी जी अब हम जा रहे हैं गर वापस क्योंके घर जा के मैंने दावत की तियारियां करनी है और अभी अभी मैं अपनी कदिन से मिल के आ रही हूँ हुमा से इसलामबाद और बहुत मज़ा आया है उसकी तरफ वो भी बहुत एकसाइटर थी मैं भी बहुत एकसाइटर थी उसने काफी कुछ बनाया था रिशन सालर्ड, गॉल गप्पे, अचारी मटन और भी काफी कुछ था बहुत मज़ा आया थैंक यू सो मच हुमा हम घर वापस आ गए हैं और अभी मैं रूम की सेटिंग कर रही हूँ उसके बाद मैं खाना शाना बनाओंगी तो हो सकता है मैं ज्यादा वीडियो ना बना सकूँ लेकिन जो भी बनेगी मैं कोशिश करूँगी कि थोड़ी बद बनाओ और आपसे शेयर करो ये न्यू बेट शीट ली थी मैंने ये के लिए तो आज मैं यही बिचाऊंगी सब की आने के लिए इसको ओपन करके आपको दिखा देती हूँ अच्छा जी सब महमान आ चुके हैं और ये हमारी क्यूट सी डॉल भी आ गई है ये ड्रेस इससे मैंने स्टिच करके दिया था अगर आपने मेरे इस ड्रेस की वीडियो नहीं देखी तो आप मेरे चैनल पर जाके इस वीडियो को देख सकते हैं अब मैं ज़रा जा रही हूँ थोड़ा काम कर लूँ और तब तक आप इन बच्चों की हरकतें देखें उमीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को भी प्रेस करें ताके मेरे आने वाली तमाम वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माई वीडियोस अलाहाफिज और एद मुबारिक अलाहाफिज और आपकोन को भीडियोस